जैसा कि आपको थंबनेल से पता चल ही गया होगा, वीडियो देखने के बाद आपको इडियम फ्रेज चुटकियों में याद नहीं हो गया तो आप वीडियो को डिसलाइक कर देना। आज के वीडियो में मैं ट्रिक के साथ आपको इमेज के साथ भी शो करने वाला हूं ताकि आपको इडियम और फ्रेज बहुत ही अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाए। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्टिंग अपने क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन है go broke, that means become bankrupt. अब देखिए गो ब्रोक का हिंदी मीनिंग होता है टूट जाना। अब बिकम बैंकरप्ट मीन्स होता है दिवालिया हो जाना, यानी कि कर्ज में डूब जाना। जैसा कि आपको ऊपर इमेज में भी दिख रहा होगा, उससे आपको याद करने में और भी आसानी होगी। चलिए next question, get into hot water, that means get into trouble. अब देखिए get into hot water means होता है कि मतलब गर्म पानी में जाना, यानी कि गर्म पानी में जाएगा तो आपका शरीर जल जाएगा, यानी कि आप ट्रबल में हो जाइएगा। तो बस वहाँ से डायरेक्ट लिंक लगा सकते हैं, get into hot waters, that means get into trouble. Next question, great hand, that means expert. अब देखिए कोई व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्ट है, किसी अपने हाथ से कोई भी काम कर लेता है, यानी कि वो एक्सपर्ट, जैसा कि आपको ऊपर इमेज में भी दिख रहा है, उससे आपको डायरेक्ट ट्रिक बन सकता है, great hand that means expert. Next question, hang together, that means support one another. अब देखिए हैंग टुगेदर मीन्स होता है कि एक साथ लटकना कहीं पे, यानी कि कोई भी काम कर रहे हैं, साथ जीना साथ मरना वाला बात हो गया कि साथ में कोई भी काम साथ में कर। Next question, hit below the belt, that means to strike unfairly. मतलब कि होता है कि बिना अनफेयरली वे में स्ट्राइक करना, यानी कि हड़ताल करना। ऊपर इमेज से भी आपको क्लियर हो गया होगा। गाइज इमेज मैं इसलिए दे रहा हूँ ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग अच्छे से हो जाए कि हाँ मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ, और इमेज से याद करने में कोई भी चीज़ बहुत अच्छे से याद हो जाता है। Next question, hold one's tongue, that means to keep quiet. अब देखिए कोई अपना जीभ पकड़े हुए है, दैट मीन्स क्या, वो बोल नहीं सकता, जीभ पकड़िएगा तो बोल नहीं सकते हैं। जैसे आपको इमेज में भी दिखाई दे रहा है कि एक पर्सन इन क्वाइट पोजीशन में है, यानी कि hold one's tongue, that means to keep quiet. Next question, Herculean task, that means very difficult. अब हेरक्यूलियन मीन्स होता ही है डिफिकल्ट, उसका सिनोनिम होता है डिफिकल्ट का ही सिनोनिम है Herculean, that means Herculean task means very difficult. ऊपर आपको इमेज से भी लग रहा होगा कि कितना डिफिकल्ट टास्क है कर रहा है वो बंदा। Next question, have an iron will, that means an strong will. अब देखिए कोई लोहे जैसे एकदम विल पावर है, एकदम लोहे जैसे, लोहा स्ट्रांग होता है, यानी कि उसके पास स्ट्रांग विल पावर है। Next question, hard and fast, that means strict. Tenth number, hard and dry, that means a difficult situation. कोई चीज़ बहुत ही ऊंचा और ड्राई है, यानी कि वो काम करना बहुत ही मुश्किल है, ऊंचा है तो उसको कोई भी काम वहाँ पे चढ़ना या फिर वहाँ से कुछ लाना बहुत ही डिफिकल्ट है, इसलिए बोल रहा है a difficult situation. Next question, Hole in corner that means secret. अब देखिए इसका क्या ट्रिक है, हर क्वेश्चन का एक कुछ ना कुछ ट्रिक होता है, उसको समझ जाएगा तो आप शॉर्टेस्ट वे में और लॉन्ग टर्म के लिए किसी भी चीज़ को अपने माइंड में आप रख पाइएगा। होल इन कॉर्नर मीन्स होता है सीक्रेट। अब देखिए कोई भी चीज़ है, एक मान लीजिए कि एक रूम को इमेजिन कीजिए, उसके एक कोना में कोई होल है और वहाँ पे कोई चीज़ रखा हुआ है, तो वो क्यों रखा हुआ है, किसी छुपाने के लिए, यानी कि वो चीज़ सीक्रेट होगा, तो बस वहाँ से ट्रिक लगा सकते हैं, hole in corner that means secret. Next question, ins and outs that means भी उसका मतलब ही होता है सीक्रेट। अब देखिए हम बोल रहे हैं किसी को कि हम तुम्हारे अंदर, इंस एंड आउट्स होता है बाहर, यानी अंदर और बाहर सारा बात को हम जानते हैं, यानी कि उसके सारे भेद को जानते हैं, यानी कि उसके सीक्रेट को भी जानते होंगे, तो बस वहाँ से डायरेक्ट लिंक लगा सकते हैं, ins and outs means secret. Next question, in a tight corner that means in a difficult situation. अब देखो एकदम टाइट कॉर्नर में है, यानी कि बहुत ही टाइटली वे में है, यानी कि एक डिफिकल्ट सिचुएशन में है। इन ट्यून दैट मीन्स होता है इन मूड। अब देखिए in tune means tune means होता है धुन, यानी कोई व्यक्ति धुन में अपने फीलिंग को एक्सप्रेस कर रहा है, जैसे कि आपको इमेज में भी दिख रहा है एक पर्सन जो है कि बहुत ही हैप्पी है और एक बहुत ही सैड है, यानी कि अपने की इमोशंस को एक्सप्रेस कर रहा है, यानी कि वो मूड अपना दिखा रहा है, शो कर रहा है, यानी in tune that means in mood. Next question, keep body and soul together that means to maintain life, या अपने शरीर को और आत्मा को एक साथ चलाना, एक साथ रखना, यानी कि अपने लाइफ को मेंटेन करना, बैलेंस करना, यानी कि to keep body and soul together that means to maintain life. Next question, keep at an arm's length that means to keep a distance. अब देखिए कह रहा है कि आर्म्स लेंथ, किसी के साथ अपने आर्म के लेंथ को रखना, यानी कि कुछ दूरी से उसको रखना, कुछ दूरी पे रखना। Next question, lost in the ground that means confuse. देखिए गाइस इमेज से भी आपको लग रहा है कि एक पर्सन बहुत ही कंफ्यूज है, खोया हुआ है, कुछ चीज़ उसको चूज कर रहा है, तो वो कंफ्यूज है कि कौन सा चूज करे। Next question, lose ground that means fail to keep position. अब देखिए लूज ग्राउंड मीन्स होता है, लूज ग्राउंड से क्या ट्रिक बना सकते हैं। लूज ग्राउंड मीन्स मान लीजिए कोई हम इमेजिन करते हैं कोई मैच खेल रहा है, वो मैच हार गया, तो ये क्या किया, यानी कि वो पोजीशन अपना नहीं रख पाया, वो जो सोच रहा था कि मैं मैच में बेस्ट कर पाऊँ, नहीं कर पाया, जैसा कि आपको इमेज में भी दिखाई दे रहा है, वो बहुत ही निराश है, डिसअपॉइंटमेंट लुक से साथ। Next question, leap in the dark that means to take a risk deliberately. अब देखिए लीप मीन्स होता है छलांग लगाना। अब कोई अंधेरे में अगर छलांग लगाएगा तो गिर भी सकता है, यानी कि वो छलांग तो लगा दिया, यानी कि रिस्क लिया है, अब कुछ भी हो सकता है। इसी हम डायरेक्ट ट्रिक लगा सकते हैं, leap in the dark that means to take a risk deliberatively. Next question, laugh in one sleeves that means to laugh secretly. अब देखिएगा स्लीव्स मीन्स होता है आवरण, मतलब कि कोई चीज़ अपना ढका हुआ है, बस वो जिस चीज़ से ढका हुआ है उसी को स्लीव्स बोलते हैं। अब कोई ढका हुआ है उस पर आप हंस रहे हैं तो आप सीक्रेटली लाफ कर रहे हैं, तो उसी से ट्रिक बन सकता है laugh in one sleeves that means to laugh secretly, जैसा कि आपको ऊपर इमेज में भी दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है live wire that means energetic. अब देखिए मान लीजिए कोई वायर है उसमें करंट फ्लो कर रहा है, यानी कि light is current is also form of energy, यानी कि करंट फ्लो हो रहा है, यानी कि उसमें एनर्जी का फ्लुएशन हो रहा है, यानी कि बहुत ही एनर्जेटिक है, जैसा कि आपको ऊपर इमेज में भी दिखाई दे रहा है कि तार में करंट फ्लो हो रहा है, एकदम एनर्जेटिक है।
Next question, long and short that means in brief. और कोई चीज़ लंबा भी बोलना है और शॉर्ट वे में भी बोलना है उसको, यानी कि मेन मेन पॉइंट को ही उसको डिक्लेरेशन करना है, यानी कि ब्रीफली वे में आपको किसी चीज़ को देना है, यानी कि लॉन्ग एंड शॉर्ट से डायरेक्ट हम बोल सकते हैं इन ब्रीफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है let the grass grow under feet, that means to delay the matter. अब गाइस इसके ट्रिक क्या बना सकते हैं, ट्रिक ये बना सकते हैं, देखिए बोल रहा है कि let the grass grow under feet, यानी कि कोई व्यक्ति है जो अपने फीट के नीचे ग्रास के ग्रो यानी घास के उगने का इंतजार कर रहा है। अब देखिए गाइस हम जहाँ पे चलते हैं, जहाँ पे हमेशा हम आते जाते हैं, वहाँ पे घास जल्दी उगता नहीं है, बहुत ही मुश्किल से उग पाता है। तो बस वो यानी कि हम जानबूझ के ऐसा काम कर रहे हैं जो कि बहुत ही लेट से होगा, तो यानी कि वो टू डिले द मैटर, वहाँ से डायरेक्ट लिंक लगा सकते हैं कि let the grass grow under feet, that means to delay the matter. Next question, man of straw, that means a weak person. Man of straw, straw means होता है पुआल, भूसा टाइप का, जो पुआल आप लोग समझते हो, गाँव के लोग तो जरूर समझते होंगे। पुआल जो होता है बहुत ही पतला होता है और बहुत ही कमजोर होता है, जल्दी से ही टूट जाता है, मुड़ जाता है। तो बस ऐसा ही वहाँ से ट्रिक बना सकते हैं, man of straw that means a weak person, बहुत ही कमजोर पर्सन, जो कि ऊपर इमेज में भी आप देख सकते हैं। Next question, moot point, that means a debatable point और अनडिसाइडेड पॉइंट। मूट मीन्स भी होता है, उसका मीनिंग हिंदी मीनिंग होता है विवादास्पद, इसलिए वहाँ से डायरेक्ट लिंक लगा सकते हैं moot point that means a debatable point या अनडिसाइडेड पॉइंट। बस आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। गाइस अगर आपको ये इमेज वाला मेरा कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसे ही वीडियो को पाने के लिए। धन्यवाद।